एक संसनी खेज चीजों को परोश करके समाज में एक विसाक्त वातावन पैदा करने का जो कुछित प्रियास हो रहा है राजनीती के घड़तेवे गिरतेवे अस्तर को ये प्रदर्शित करता है विपक्स पुरीतरे नकारात्मक भूमिकामेक के साथ में है और उन अंतराश्टिय साजिसों का सिकार जाने अंजाने में हो रहा है जो अंतराश्टिय साजिस किसी न किसी रूप में भारत को और इस्थिर करना चाते हैं भारत को किसी न किसी रूप में अस्त ब्यस्त करना चाते हैं कि कोई पहली घटना नहीं है याद करिए जो अभी कुस वर्स पहले 2020 में प्रारंब में अमेरिका के राष्ट पती की भारत विजिट के दोरान उनके दिल्ली पहुँचने के साथ ही दिल्ली के अंदर हुआत भीशन दंगा क्या एक साजिस का हिस्सा नहीं था तमाम विपक्सी दलों के लोगों की संव्लक्तता उस दंगे के साथ जोड़ करके नहीं देखी गई थी करोना कालखंड के दोरान देश के कोविड प्रबंदन को डिवलुएचो और दुनिया के देश सरा रहे थे लेकिन भारत के अंदर विपक्स एक ऐसा माहूल बनाने का प्रियास कर रहा था जैसे कि सरकार इन सभी चीजों से अन्विग्या है और महामारी से लोग मर रहे हैं अंतराश्तियस्तर पर भारत की छवी को खराब करने भारत को औस्थिर करने के लिए जिन मनसूबों के साथ विपक्स कारे कर रहा है या तिन तो दुरुभागे फूर्ण है अनेक ऐसे उसर आये हैं जब भी देश के अंदर कोई महत्वपूर्ण कारिक्रम होता है उससे पहले विपक्स किसी न किसी साजिस का सिकार होकर के देश के खिलाब या दुनिया के अंदर भारत के खिलाब माहूल बनाने के लिए किसी न किसी खड़ेंत्र का पार्ड बन जाता है संसत का इस सत्र अत्यंत महत्वपूर्ण सत्र था और मुझे तो अस्षर होता है ये परिपाटी रही है संसत सत्र में क्योंकि लगभग 19-20 वरसों तक संसत के अंदर कारे करने के लिए का मुझे उसर प्राप्त हुआ था भारत के लोकतंत्र की सबसे महत्वपूर्ण प्रहरी और सबसे महत्वपूर्ण स्थम्भ देश का संसत है एक आम नाकरी की आवाज को उस मंच के मात्यम से हम देश के सामने रखते हैं और संसत की परिपार्टी रही है कि मंत्री मंडल के गठन पुनर गठन के साथ मान्य प्रधान मंत्री के द्वारा नए मंत्रियों का परिचय संसत से कराये जाता है आपने देखा होगा मंत्री मंदल के परिचय के कारिक्रम में गरामी इंड प्रिष्ट भूमी से जुड़े वे अनुसुची जाती जन जाती पिछडी जाती और उन तबकों से जुड़े वे मंत्री काफी बड़े पैमाने पर बने हैं जिनोंने देश की आजादी के बाद कभी भी नित्रत्व नहीं देखा था आज जब उस तबके को नित्रत्व दिया गया उन्हें आगे बढ़ने के लिए काउसर प्रधान मंत्री जी ने दिया और उन सभी मान्य मंत्रियों के परिचे संसत सत्र प्रारम होने के साथ ही संसत के अंदर होता विपक्स कोई रास नहीं आया संसत एक मंचो होता है अपनी बात को रखने का लेकिन सोर गुल का सिकारम संसत को बना ले लोक तंद्र का गला घूंटे जैसा है ये लोक तंद्र के साथ खिलवाड है और ये लगातार विपक्स कर रहा है आपने देखा होगा किसान अंदोलन के नाम पर किस तरीके से देश के खलाब साजिसें रची जाती है कैसे किसान को समधाय में मत और मजभब के साथ जोड़ करके देख करके उनके माद्यम से भड़काओं और देश विरोधी किर्थियों को आगे बढ़ाने की छूड़ दी जाती है विपक्स उनके साथ खड़ा होता वा दिखाई देता है ये नकारात्मक राजनीती से न देश का कल्यान होने वाला है और न विपक्स का ही और न जनता जनार्दन का ही इस प्रकार के नकारात्मक राजनीती देश के अंदर वातावरण को विसाक्त जरूर करेगे भारत की छवी को अंतरास्ती अस्तर पर खराब भी जरूर करेगे करोना कालखंड के अंदर विपक्स की इस नकारात्मक रवये के कारण भारत की छवी पहले काफी आहत हुई लेकिन अपनी नकारात्मक तासे विपक्स आज भी बास नहीं आ रहा है पत्थेहीन जूटे आरोप लगा लगा करके देश के कस्षी नित्रत्तों को बदनाम करना भारत की छवी को अपने देश की छवी को लगातार निरंतर धुमिल करना विपक्स की एजेंडे का हिस्सा बन चुका है उनके कुछ सित मनसाएं कभी पूरी नहीं होंगी जनता जनार्दन समयाने पर उन्हें फिर से जवाब देगा वैसे ही जवाब देगा जैसे 2019 के लोकसवा चुनाओं के ठिक पहले रास्तिय सुरक्सा से जुड़ेवे अहम मुद्दों पर राफेल जैसे मुद्दों को लाह करके उस समय विपक्स ने देश का वाताण खराब करने का प्रियास किया था बाद में उनको मुखी खानी पड़ी थी नियायले में भी और जनता जनार्दन की अदालत में भी इस बार फिर से संसत सत्र के इस महत्वपूर मुद्दे पर जहां पर गाओं के लिए गरीब के लिए किसान के लिए नौसवान के लिए महनाओं के लिए समाज के विभिन्द तपकों के लिए चर्चा होती करोना महमारी को लेकर के चर्चा होती vaccination की drive को कैसे हम समयबद ढंग से आगे बढ़ा करके देश के अंदर पूरा करें इसको ले करके इस सदी किस महमारी से निपटने में सामिकता का क्या प्रभाव हो सकता है इन सब मुद्दों पर जहां एक सार्थक चर्चा का मंच संसद होता चर्चा का मंच न बना करके सोर्गुल और केवल और केवल आरोप प्रत्यारोप के साथी तत्यहीन और जूटे आरोप मंगड़नत आरोप लगा करके देश की छबी को भी धुमिल करने का जो कुछित प्रियास हो रहा है ये कभी मंसाएं विपक्स की पूरी नहीं होंगी इस परकार के मंगड़नत और तत्यहीन आरोपों को एक सिदे से खारिच किया जाना चाहिए कि देश की जंता मांग कर रही है कि विपक्स करुणा काल खंड में जो एक विसाप्त वातावन विपक्स नहीं बनाया था देश के अंदर दुनिया के अंदर देश की छवी को खराब करने का कुछित करे किया था उसको लेकर के भी और संसत सत्र की कारवाई को निर्वाद और निर्विग्न संपन करवाने में योगदान देने की बजाए अपनी इस नकारात्मक्ता के करण जनपक्स से जुड़ेवे जनता से जुड़ेवे जुलन्त मुद्दों को संसत में न उठने देना ये आम नागरी के जीवन के साथ खिलवाड है निपक्स को इस बात के लिए जनता जनार्दन से और देश से माफी माँगने चाहिए यह अंतराश्ची में इस तरपर साजिस है या सिपक्स की साथ खिलवे जिस संसस सत्र में किसानों के मुद्दों को लेकर के कोविड के मुद्दे को लेकर के और देश से जुड़ी भी अन्यमहत्वण मुद्दों को लेकर के सार्थक चर्चा होती तमाम ऐसे बिल्स थे जिन पर आगे चर्चा वढ़ा करके देश के हितों के लिए 130 करोड लोगों के हितों के लिए कारे होता उस पर कारे संसद में होने देने की वजाए विपक्सित जिस नकारत में घुमिका के साथ आया